यह कहानी है एक एसे सक्स की जिस सक्स को तीन रेंडम सातियों के साथ एक आलेंड पे छोड़ दिया जाता है। ठीक साथी की पखड़ लिया गया है मतलब कि उसके एक साथी को नीचे घ्ायल करल कर दिया जाता कुछ दुस्मन में के दगारते हैं यहां पर उनका साथी धर लेकिन काफी लेकर प्रकार कारता में थीक। वो जो दुस्मन होते हैं उसके साती को नहीं मारते हैं मतलब वो कहते हैं कि तुम अपने सातियों को बुलाओ नहीं तो हम तुमें मार डालेंगे और उनका साती उन्हें पुकारता है आवाज लगाता है लेकिन फिर भी उन्हें दया नहीं आती है लेकिन बहुत टाइम बीतन और सीधा जाता उसे बचाने के लिए अब यहां पर जाते पहले वो एक दुस्मन का खात्मा करते थे और उसके बाद यहां पर कुछ दुस्मन के बच्चे आ जाते जिनके हाथों में गंस होती है उन्हें चलाना तक नहीं आता लेकिन वो गंस से फायर करना जानते तो फिलाल उनको निप्ठाने के बाद वो सक्स वहां से निकलाता है और थोड़ा सा आगे आता है तो उसे एक बग्गी न चराती है तो वो इस बग्गी को लेगा और वहां से निकल जाएगा फिलाल वो इस बग्गी में बैठने की तयारी करी रहा होता है और बैठ भी जाता है और वहां से निकल जाता है और थोड़ा सा आगे जाता है कुछ ज़ादा दुसमन पूरूदने की कोशिस करते है फ़ेर फिलाल वो यहाँ पे थोड़ा बहुत कुछ लूट रहे होते तभी उनके एक साती को खैल कर दिया जाता है और उसके ऊस खैल साती को पूरी तरह से क्थम कर दिया जाता है मतलब माँ ठिया जाता है और उसके बाद यहाँ पे उने चाहिए रहता है बदला बदले की याड में वो लोग सीधा अपनी बगी उठाते हैं और दोनों को दोनों सीधा खुच जाते हैं एनिमी के घर में लोको जैसे ही वो सक्स वहाँ पे जाके रुखता है उसे पता चल जाता है कि जो दुस्मन है उनके उपर छतपे बैटा हुआ है लेकिन वो बंदा जैसे ही मतलब जो दुस्मन है जैसे ही घायल होता इतना तो पता चल जाता है कि वो बंदा थोड़ी हिदेर में अपनी टिम को इंफार्म कर देगा मतलब उसके जो साती होंगे उन्हें इन्फॉर्म कर देगा और उसके बाद महाँ पे बहुत सारे दूस्ट मनाने वाले है तो खैर फिलाल वो सब चीजों की टेंजन ना लेती हुए सबसे पहले वो बंदा जाता उस बंदे को खतम करने के लिए और सीडियों के रास्ते से लेकिन उसको जिस बात का डर होता है बही होता है वो बंदा तो यहाँ पे खैर फिलाल खतम हो जाता है लेकिन उसके साती यहाँ पे पांच जाते है और उसके साती जब आते है तो वो बंदा वहाँ पे घात लगाए बैठ जाता है कि जैसे ही वो बंदे उपर आएंगे वो उनको माड ढालेगा लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है खाफी देर तक इंतिजार करने के बाद पता चल दा है कि वो एनेमी उपर नहीं आने बाले मतलब उसके दुस्मन जो होते हैं उन्हें पता चल जाता है कि बंदा उपर ही उनका इंतिजार कर रहा है तो वो बंदे भाई सब टक से मच नहीं होते हैं और उपर नहीं आते हैं मतलब कि जो दुस्मन होते हैं वो उपर नहीं आते हैं खैर पलाले यहां पर कुछ और दुस्मन आ जाते हैं जिने मारने की नाकाम कॉसिस की जाती है लेकिन कोई मर नहीं पाता है और उनकी ये नाकाम कॉस्ट इस भी नाकाम ही रहती है लेकिन उसके बाद वो बंदा डिसाइड करता है कि नहीं जो नीचे एनिमी आया जो दुस्मन नीचे आया है उन्हें जाके मारना होगा तो वो decide करता है और सीधा जाता है तब ही उसे धीबार से होके एक hole दिखाई देता है लेकिन फिलाल नीचे कोई और भी आ चाता है को दूस्मन के बच्चे आते है या फिर दूस्मन ही कहलो उने पता निक कौन आता है जो सामने hole दिकरा है उसल के तिरू वह बंदा नीचे तरफ जाता है और अब देखो क्या होता है अब वो सक्सनी से जंप तो कर देता लेकिन उसे पता चलता है कि वो जो एनेमी होता है जो दुस्मन होता है उपर छत में जा चुका है अब जो दुस्मन है वो छत पे जा चुका है तो उसे मारने के लिए छत में ही जाना होगा फिलाल यहां पे यह दुस्मन भी खात लगाए बैटा होता है लेकिन यह जादा कुछ कर नहीं पाता है और इसको यहां पे फिनिस आप कर दिया जाता है और थोड़ी ही देर में यहां पे दुस्मनों की संक्या बढ़ने बाली है क्योंकि जैसे इसको मारा जाता कुछ और लो फायर करके उन्हें बता देता है कि भाईसा यहां पे दुस्मन आ चुके है अब वो जैसे आपार्टमेंट की तरह बढ़ रहे होते तब ही उनके साइड से फायर आता और वो समझ जाते हैं कि दुस्मन यही पे केम्प करते हैं तो भाईसा फिलाल जो दुस्मन होते हैं स्मोक खूचे पाले बंदेंकर तोदे छूढे जाते और वो नोख हो जाता है उसके बाद एक और नेड़ν करते हैं सुझते कि कोई नोक हो जाएगा लेकिन ऐशा फिलाल नहीं होता नहीं और यहाँ पे वो गन से घर मेंधिदा भी गुटकर लेते हैं लेकिन सिथिक नहीं रहा ह देन उसके बाद वो एक और ग्रेनेड का इस्तेमाल करते हैं और ये ग्रेनेड भी उनका एक दम फुस्वी जाता है कोई काम नहीं आता है देन वो यहाँ पे सबसे पहले कवर लेते हैं जो अपार्टमेंट वाले बंदे होते हैं उनसे यहाँ पे एक सील्ड का निर्मान करते हैं उसे तयार करते हैं जिससे की अपार्टमेंट वाले बंदे उसको तंग ना करें और फिर से एक और ग्रेनेड का इस्तेमाल करते हैं ल पूरी तरह से एनिमी को परेशान करके रख देता है एनिमी एकदम परेशान हो जाते हैं फिलाल इस बंदे के पास कुछ बसता नहीं है लेकिन इसका साथी तभी एक बंदे को मार गिराता है मतलब अपार्टमेंट की तरफ उसका बंदा जो इसनाए पर चला रहा होता है एक क सामने बाले को कोई फरक नहीं पड़ता नहीं मतलब इतने धीट एनिमी होते हैं लेकिन इससे बड़ा धीट नहीं देका मैंने आप तक बाई से यह वंदा इत्ता जम के बैठ जाता भार आने का नाम नहीं लेता है फिर जो भी यह उसका साथी यहां पर मरने की कौसिस करता अपार्टमेंट से लेकिन उसे कोई मार नहीं पाता है सामने बाला जो एनिमी होता है वह यहां से निकलने की नाकाम पॉसिस कर रहा होता है तब यह उन बंदों को पता चल जाता है और वह यहां पर उसके जाने से पहले ही उस पर रस करते थे अब सामने बाला जो एनिमी होता जो को दुस्मन होता हो वह यहां से गाड़ी लेके भागने की कोसिस कर रहा होता है कि तभी उसको अपार्टमेंट वाले बंदे धर धब होसते हैं उसके बाद यह सक्स होसता है कि चलो इससे थोड़ी बात लूट ले ले लेते हैं मतलब कोई डबा अगर दिग गया ना तो भाई साब उसमें कुछ लेना है नहीं लेना वह मैटर नहीं करता लेकिन उस्छेट जरूर करता है ना एक बार नहीं क्या पता कुछ मिल जाया वाई साब एद्रस सी चीजे जैसे कि यहां पर उसे फोरेक्स मिल जाता है जो कि उसक का साथी भी यहां पर उसके साथ गाड़ी में भी जाता हूएं और वह यहां से निकल जाते है फैर यहँ कि आग uda को about कुछ दु्समन उसका इनतिजार चार तो पीछे के रास्ते से निकल जाते थोड़ा आगे आते तब ही उनने सामने एक गाड़ी दिखाई देती है वो उस गाड़ी का पीछा करते है अब यहाँ पर एक दुस्मन को खायल करके पूरी तरह खतम कर दिया जाता और वो सुस्ता सब खतम हो चुके है लेकिन जैसे सामने बीड़ी का इस्तमाल होता वो समझ जाता भाई सब कोई और भी बचा हुआ है खैर फिलाल इस दुस्मन को भी मार दिया जाता और उसके बाद वो जो दुस्मन इदर स्मोक करा रहता वो उनकी काफी ज़्यादा हेल्प करता है मतलब कि थोड़ी देर में कुछ और एनिमी उपर की तरह से फायर करते लेकिन बेचारे को कुछ दिखता नहीं है तो वो कुछ कर नहीं पाता है फिर फिलाल वो जल्दी से यहां से अपनी गाड़ी लेते और उस एनिमी की तरह बढ़ते है जो एनिमी बहां से उनको परिशान करने लग जाता है लेकिन भाई साब ये भी बंदा इतना डीट होता है इतना चातिर होता है वो जो उपर वाला एनेमी होता है भाई साब कहीं नहीं दिखाई देता है पर देखते हैं यहां पर क्या होता है यहां पे चारो तरफ बुस में पत्थर पे सैट पे गाड़ी पे हर जगे उस बंदे को खोज लिया जाता है लेकिन वह बंदा नहीं दिखता है पता नहीं वह सक्स जो एनिमे होता है जो दुस्मन होता है कहां चुपके बैटा रहता है साइट तक वह जमीन में कोई होज़वज खोज़गे जमीन के अंदर गुसके बैटा रहा होगा इस बज़े से पहले तो उनको कहीं भी वह नजर नहीं आता है वह चारो तरफ उसे डूंड लेते हैं लेकिन वह दुस्मन इतना सांतेर होता है पता नहीं कहां गुसके बैट ज लेकिन इस बार उसक्स की किस्मत अच्छी होती और दुस्मन की खराब होती है तो वह यहां पर निटा दिया जाता है और उसके बाद टैसला में बैट जाता और निकलने की कोशिस तो करी रहा होता है कि तभी उसके साथ ही को कोई स्पॉर्ट हो जाता है और फिलाल जो इसक सीधा उन बंदों पर घुश जाएगा मतलब वो उनको रिवाइवल होने का भी टाइम नहीं दे रहा चाता हुआ हुआ है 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 यहाँ पर एक बंदा उसको जो हाथ लगा रहा होता है मतलब कि उसकी हेल्फ को रीकवर करना ही बाला होता है उसके पिछबाड़े पर हाथ पर पर रत्कियों से जिंदा करने के बाला होता अग History सबके यहाँ पर हैं सबस्तब करदेता है उसके बाद बस्ते और निकलने Бाले होते हैं अपनी टेसला में बैठते हैं लिसे नहीं पता चलता है कि उनकी गाड़ी का टाइर पूरी तरह खतम भो चुका है आस कि गाड़ी की हेलफ भी उतनी जादा नहीं है तो वह सुचते कि यार इस गाड़ी के बजाए वह कोई दूसरी गाड़ी लेने बाले हैं कभी वो उपर की तरफ देखते कि उपर एक डास यह खड़ी होई होती है तो वो डिसाइड करते कि इस गाड़ी को छोड़के वो दूसरी वाली गाड़ी ले लिंगे लेकिन यह डिसीजन उनको बहुत जाधा भारी पढ़ने बाला है देखो आप त्यसके बाद उनकी गाड़ी को फोड़के कवर बना लेते हैं लेकिन उसका साथ ही कही नकहीं उसका दिक्काट देने बाला होता है वह शसक्ता हुता है ॥ा 이 कौन शाप शीखी वो जो सक्स होता होता है तक तभी वह भाई संव नोब जाते है लूसी कुछू. तो भाई सबाव सामने बाले जो एनुम्इ में अजो हिस्विवी जो दुस्मन होते हैं उनके उनपर पूरी तरह सामला करदीदें, वो यहां पे तुरंत कुछ वीडियो को इस्तिमाल करते हैं कुछ सिगरेट पानी को इस्तिमाल करते सामने लिए श्मोग करते दन उसके पीछे हट जाते कि वो समझ जाता है कि यहां पर निया डाने वाले और वही होता है अगर आख आख था कि जो देखो मैंने स्टार्टिंग में भताता है कि यहां कोई अपना नहीं नहीं होता सब लोग एक दूसरे के खून के प्यासे होते हैं यहां पर वो सक्स किसी का सिकार बन जाता और खतम कर दिया जाता है खेर इस तरह की कोमेंटरी करने का मैंने फर्स्ट टैम ट्राइ किया अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा यह कोमेंटरी अच्छी लगे तो मुझे ज